Question number 18, there are some horses and hens. If head are counted there are 100 and if legs are counted there are 320. Find the number of horses and hens. कभी-कभी क्वेश्चन में ये शॉर्टकट भी काम आता है। यहाँ पे नंबर ऑफ एनिमल्स कितना है, 100। 60 और 50 को देखोगे तो 110 है, 50 और 40 90 है, 60 और 40 100 है, और यहाँ पे 30 और 60 90 है। तो एक ही ऑप्शन है जिसमें टोटल नंबर ऑफ एनिमल्स 100 है, और वो को है, कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। तो कभी-कभी ये भी शॉर्टकट आप ध्यान में रखना। देखो हेंस है और हॉर्सेस है, ठीक है, हेड्स गिवन है 100, सो एटलीस्ट 100 एनिमल तो होंगे ही होंगे। नाउ अगर ये सारे के सारे हेन होते तो नंबर ऑफ लेग्स कितना मिलता, 200। और अगर ये सारे के सारे हॉर्स होते तो नंबर ऑफ लेग्स कितना मिलता, 400। सिंस हेन के 2 लेग्स होते हैं और हॉर्स के 4। लेकिन इन दोनों को मर्ज करने के बाद कुछ हेंस है और कुछ हॉर्स है, इसलिए जो टोटल नंबर ऑफ लेग्स है 320 आ रहा है। सो इन दोनों का एवरेज, लेग्स का एवरेज 320 है। तो रेशियो हेन का कितना होगा, 400 माइनस 320, तो ये वैल्यू किसके इक्वल आएगा, 80। और यहाँ पे हेंस का रेशियो कितना होगा, नंबर कितना होगा, 320 माइनस 200, दैट इम्प्लाई 120। इट मीन्स ये जो आपको हेंस और हॉर्स का रेशियो मिलेगा वो कितना मिलेगा, 40 से 2 एंड 40 से 3। सो ये मिल गया आपको टू इज टू थ्री में। दैट इम्प्लाई 5 यूनिट का वैल्यू किसके इक्वल है, 100 के। सो 1 यूनिट का वैल्यू किसका होगा, 20। तो 2 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, 40, और 3 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 60। तो आपको पता चल गया नंबर ऑफ हेंस कितना है 40 और हॉर्स कितना है 6। क्वेश्चन में कह रहा था find the number of horses and hens, तो हॉर्स 60 और हेंस 40। सो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी।